उन केंद्री मंत्री जड़ेने के जिंदर सिंग शेखावात उना ना गालबात कर दे हैं खुश्यारपुर्त उसी आए हो महोल इस वार की नजर आ रहे है क्योंकि एक पास ऐसी यह भी देख रहे हैं कि पाचपा दे उमीद वारा था विरोध कई था माते किसान जत्रे बंदियां वह लोग किता जा रहे हैं दूज़े बास वारा सो पाचपा पूरी ताकत जड़ी है वाज पंजाब चलगा रही है देखे भारतिये जनता पार्टी को तीसरी बार सरकार में लाने के लिए और मानिये नरेंद्र मुदी जी को भारत का तीसरी बार प्रधान मंत्री बनाने के लिए और भारत को विक्सित करने के संकल्प को पूरा करने के लिए देश भर में बारतिये जनता पार्टी के पक्ष में इस बार एक चुनाव की अद्रश्य सुनामी चल गए और अब तक पिछले छे चरण के चुनाव में जिस तरह से भारतिय जनता पार्टी को समर्तन मिला है भारतिय जनता पार्टी का जो नारा देश नी की जनता ने दिया कि अब की बार 400 का पार होगा उस नारे को सिद्ध करने के लिए भारतिय जन्ता पार्टी लगबग उसके करीब पहुँच चुके है जिस चौते चर्ण में उसके केवल महर लगना बाती है जहां तक किसानों के परिपेक्ष में आपने बात की पंजाब में ऐसी सारी पलिटिकल पार्टी हैं जो अपना धरातल खोता हुआ साफ देख रही है और जिनको इस बात का एहसास हो गया है कि अब सामने सामने की लड़ाई में प्रित्यक्ष लड़ाई में वो कहीं भी बारतिय जन्ता पार्टी के इस बावंडर के सामने ठहर नहीं सकती है वो अब किसानों के रूप में किसानों का लबादा ओर करके इस तरह का प्रतिकार करने की कोशिच से सब जगा कर रही है लेकिन उसके चलते हुए भारतिय जन्ता पार्टी का वोट जिस तरह से बढ़ा है बारतिय जन्ता पार्टी का वोट जिस तरह से बढ़ा है आपने अनुभव किया होगा कि आज से एक महीने पहले जिस ताकत के साथ में विरोध करने की कोशिच की जा रही थी बरनाला का इंसिदेंस देख लिए या एसर प्रदेश बर में हुए दूसरे इंसिदेंस उसके बाद में अब उनकी धार भी कम हुई है और उनका प्रभाव भी जो है वो कम हुई है हनुमान जी दे चर्मा चस एस वले सी बैठे हुए है तो लगता है पगवान राम पगवान हनुमान जिड़े ने बीजे पीदा बेडा पार लगांगे देखे हमारे लिए भगवान के वेल चुनाव की वैतरनी पार करने का साधन या प्रतीक मात्र नहीं है यह उन पार्टियों के लिए हैं जो चुनाव के समय चुनाव से पहले नियायले में भगवान राम कालपनिक थे कथा के पात्र थे ऐसे एफिडविट फाइल करती है औ उसमें नए जाने का फैसला करते हैं काले कपड़े पहन करके विरूद करते हैं और बाद में आपने आपको चट्वे राम भक्त बताने के और सिद्ध करने की कोशिच करते हैं ऐसे लोगों के लिए भगवान राम और हनुमान जो है वो चुनाव वैतरनी पार करने के साधन हो सकते हैं हमारे लिए राम और हनुमान हमारी आस्ता का विशै हमारी चिति का विशै मर्यदा पुर्षयय अत्तम जो भगवान चे राम देश के सभी जाती संप्रदाई के लोगों के लिए उतनी आराध्य हैं जतने हिंदूओं के लिए हमारा संकल पता कि हमने सौगंद उठाई थी कि जो वर्षों से दशिकों से इंतजार कर रहे थे वों इंतजार आठसमाब रहे goose पंजाबयान है कि बिए काली दाल पिंडाधी पार्टी है पाजपाश शहराधी पार्टी है है वंचusicर दो वक्रे peray एलेक्शन लडरे हो पिंडक्श महोल की अन्रवर करना विरॉद भी इसी तरह के परिश्दी ती राजस्तान अन्ह Users इसफों में इस तरह की बाद की जाती ति लेकिन आज धीड़े धीड़े धीरे धीड़े बर्तिय यंद्प पार्टी जो उगली पर सकने वाले लोगों की पार्टी के रूप में खड़ी हुई थी आज दुनिया की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है और यह जो भ्रांती फेलाने की कोशिश की गई यह भ्रांती का मिथक भी इस बार लोगसभा के चुनाव परिणाम आने के साथ में तूट जाएगा अं चार तारीक को नतीजे आएंगे उस दिन पंजाब के लोग बारतिय जनता पार्टी की पर्फॉर्मेंस को देख करके दात के नीचे उंगले दबाएं बीजेपी दे उत्ते विरुद्धी इल्जाम लगाने कि हंदे पंजाब विरुद्धी है किसान विरुद्धी है पंज सामन जैसे वो ताना बना बना रहे सोशल फैबरिक इंटर्ट रहे बारतिय जनता पार्टी का जो सिद्धानत है कि हमारे लिए देश प्रथम दल भीती है और उसके बाद में अंत में व्यक्ति आता है जिस समय आतंकवाद के उस बुरे दोर के समय में भी भारतिय जनता पार्टी पूरे देश के परिपेक्ष्माँ अकाली दल से कई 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 गुना बड़ी पार्टी थे लेकिन फिर भी हमने दल के हीतों को दरकिनार करके देश के हीतों को प्रात्मिक्ता देते हुए पनजाब में हिंदु और सिक्ष का सामंजै से बना रहे। ये रिश्चा जो है इतक्ट रहे इसके लिए अपने हीित की कुर्बानी दे लेकर समझधा करके अपने आपको छोटे बाई के रूप में स्विकार कियाता है और तीन दशक तकम उसी तरह से बने रहे सिक्खों को लेकर के सिक्ख के धर्म के मानबिंदूओं को लेकर के मानि नरिंद्र मोजी जी ने जितना किया उतना किसी ने नहीं किया गुर्दवारे में रोज जब परार्तना होती है उस अरदास के समय में रोज जाना ही करतारपुर्ट साब का लांगा कुले ननकाना साब के दरशन करने का सहबा गे पराट तो इसके अरदास हर सिक्ख maior गुर्दवारासाएब में कडाओ करके गुरु साहिब के श्रीचनलों में करता है गुरु साहिब के हजूरी में ये प्रार्तना करता है वो करतारपुर साब का लांगा जो 70 साल तक देश में कोई नहीं खोल पाए वो नरेंद्र बोदी ने खोला पंजाब में जो कतले आम कॉंग्रेस पार्टी के लोगों ने किया था कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं ने किया था 1984 के बाद में उस कतले आम में इंद्रा गांदी जी के हत्या के बाद में जो कतले आम किया था उस कतले आम के जितने दोशी थे वो सारे कॉंग्रेस के नेता इस कॉंग्रेस पार्टी और इनके साथियों के संरक्षन में खुले गूम रहे थे S.I.T. बना करके उनको जेल के सीक्चों के पीछे बेज़ करके उनको किये कि सजा भुगतने का काम अगर किसे ने किया गुरु साथ के साहिब जादे जिन्होंने इस सनातन धर्म और संस्कति की रक्षा के लिए अपने धर्म को बचाए रखने के लिए दिवार में चुन जाना स्विकार किया था उनको संबान देने का काम अगर किसी ने किया वो देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने किया शहीदे आजम भगत सिंग्धी का संबान बढ़ाने के लिए चंडिगट के एरपोर्ट का नामकरान अगर किसी ने किया वो बारतिय जंता पार्टी के सरकार ने किया लंगर पे टेक्स अटाके जियस्ती अटाने का काम टेक्स का फ्री करने का काम चाहे वो दुर्ग्याना मंदिर का लंगर और चाहे वो हर मंदिर साब का हो या किसी और गुर्दवारे का वो काम अगर किसी ने किया वो नरेंद्र मोदीजी ने किया देश के किसानों का बला करन के लिए क्रिशिक शेत्र की तरफ देखने का नजरिया को बदल करके जो उत्पादन केंद्रित नजरिया होता था उसको प्रॉफिट सेंट्रिक एप्रोच के किसान के आमदन ही बढ़े केवल उत्ताद नहीं इस परिपेक्ष में अगर किसी ने काम किया मुदेश के प्रगान के अगर कोई एक चीज उनके डियने में प्रभाइत हो रही है आज भी उनके डियने में है वह है बांटो और राज करो देश को पहले अपनी राजनितिक मैत्वा कंग्शाओं की पूर्ति के लिए देश को आजादी के समय में मजभ के नाम पर बांटा गया धर्म के नाम प होगा देश को अमीर गरीब के नाम पर बांटा गया अगड़े पिछड़े के नाम पर बांटा गया अभी आलही में पर देखा होगा गांधी परिवार के सबसे बडबे मेंटर जो है राहूल गांदी जी के प्रियंका गांदी जी के जो सबसे बड़े मेंटर हैं सोनिया गांदी जी के जो सबसे बड़े सलाकार हैं सैम पिट्रोला साब उन्होंने भारत को रेसिस्ट आधार पर बांटने की कलपना भी किये अभी आपने देखा होगा कॉंग्रेस सोनिया गांदी के मंच से का खेत्र के आधार पर बांटनी की टिपनी की कि गैर पंजाबियों को इस पंजाब में बसने का अधिकार नहीं उनको बाहर निकाल देना चाहिए सुखपाल खेरा साब ने अभी टिपनी की कि जो उत्तर वारत के रहे से दूसरे प्रांतों से लोग यहां रोजगार के लिए आएवें आज पंजाब की अर्थ वेवस्ता में उन लोगों का बहुत बड़ा योगदान चाहिए वो खेती के मजदूर के रूप में आता है इंडस्ट्री के मजबूर के रूप में आता है सरोजगारी के रूप में आ करके काम करता है उन लोगों को या नमत का अधिकार होना चाहिए ने जमीन करिजने का अधिकार होना चाहिए ने घर बनाने का अधिकार होना चाहिए ये मानसिक्ता बांटने की मानसिक्ता एक बार फिर उदगाटे तुई है इसी तरह से बांट करके राज करने की आदत जो उनके DNA में है उनका सिद्धान तो जो है उसके करने से वो इस तरह की टिपनिया करते है राहूल गंदी केंदे केंदे की कांगरस सी सरकार इंडिया लाइन सी सरकार तेन सो सीटा बन रही है आसी MSP लागू जड़ाव है वो आन्तुबाद करांगे इस गल्दा जिकर कर रहे हैं देखे मैं आपको एक निवेदन करना चाहता हूं थी एटीन नटवर्क बहुत बढ़ा नेटवर्क आप देश वर में देश के हर तबके के वेक्ति नौकरी करने वाला व्यक्ति, स्वरोजगारी व्यक्ति, MSME चलाने वाला व्यक्ति, देश का मजदूर, देश का किसान, देश का गाउं में बैठावे व्यक्ति, रिक्षा चलाने वाला व्यक्ति, रेडी पत्री पर काम करने वाला व्यक्ति, देश की महिलाएं, देश के यु तो पंजाब ली मोडल की एक तेनला करोड़ा पंजाब जुट्य करसा है पंजाब जवानी विदेशन हो जा रही है बीजेपी अजीहा पंजाब ली की कर सकती है कि लोग तो नहीं हो पाँ भारत को विक्सित भारत बनाने के संकल्प के साथ में मुदी जी के नेत्रत में हम का संकलब करें और उस दिशा में आगे बढ़ें अगर विक्सित भारत होगा तो वह पंजाब को विक्सित के ये यह विक्सित भारत नहीं हो सकता है चुनाव में बातिये जनता पार्टी का जो पोधा हमने 2021 में बीच बोया था वो पोधा बना है पेड़ बनेगा और 2027 में पंजाब में डबल इंजन की सरकार बनेगी आज अपने डायरी में आप मेरे नाम से लिख लेजे दोजार सत्ताइस में बारतिय जनता पार्टी की सरकार बनेगी और डबल इंजन की सरकार बनेगी उसके बाद में पंजाब जिस तरह से देश के अन्य प्रदेशों में जार डबल इंजन की सरकार बनेगी उत्तर प्रदेश में नरेंद्र मोदी जी की सरकार 2014 में बनने के की मुख्यमंत्री बने उस दिन दिन से डबल इंजन की सरकार बनेगी पंजाब जिन संभावनाओं का दोहन करते हूं पंजाब को एक बार फिर देश का अगर्णी प्रिदेश बनाई सुमूद्ध्ष स्यॽावा से чисघ diffy कि सुरक्षित नहीं हो सकता भार देश सीवाव की सुरक्षित को साथ कोई सम्झाथ झाले लुटे प्रेती प्रेड़ें. क्पाले लुटे लुटें लुटेंगी जाष्यों है? कि अच्टेंगी हैं? युटेंगी है?